तो ये है जी लुध्याना के सूपर फेमस परदेशी सरदार जी राजमा चावल वाले अमेरिका, कैनेडा, स्पेन और जर्मिनी जैसे ना जाने कितने कंट्रीज घूमने के बाद सरदार जी बेचते हैं जाइकेदार देशी खाना अपनी 1997 मौडल मारूती जैन में इनके यहाँ आपको मिलेंगे रसीले, राजमा चावल, चटाकेदार, कढ़ी चावल, मखनी, सरसो का साग और मकी की रोथी और सबसे खास बात यह है कि इनके यहाँ मिलने वाला सारा का सारा खाना बनता है मिट्डी के चूले पे पुराने और देशी तरीके से तो आपका स्वागत है मैं हूँ आपका अपना हरियार आज हम खाने है जी खाल साजी के स्पेशल कडी चावल, राजमा चावल, पी आर इस नगर में सबसे पहलो तो आप लोकेशन समझ लो यह जी लोधी क्लब रोड और इस तरफ अगर आप जाओगे तो आपको अंडर प एक दम फ्रेश, राजमा, गढ़ी, अभाई सब कुछ बनाते हैं एक दम बढ़िया घरेलू खाना, the magic ingredient is कि सब कुछ बनता है जी एक चुले के ऊपर, एक चीज जो है वो चुले के ऊपर बनती है, सुबह पांच बजे सर्दार जी चुला रग देते हैं, सुबह पांच अभाला जी, राजमा जी, और सर्सों का साग, चाटी की लशी, अरे साग आगे जी, ये कडी चेक करो यार, मज़ेदार, जी राजमा जी है, सुबह ने उटके चार बजे उट दी है, खोद आप चुले चे बना के लेके फिर आंदे, असी तो इत्थ है, जदो भी मौका मिल असी सदार जी को, ओ ये बड़े प्यार राल खलवान दे है सारा, भाई साब राजमा चेक करो, एक दम बढ़िया गाढ़े राजमा है, एंड चुले पे बने हुए, that's the best part about it, तवे की रोटी है जी, अरे वावावावावावावावावावावावावावावावावावा जाए मैं तो साग के दर्शन करना जाता है, इस सीजन में तो अभी तक किया ही नहीं है, ये पैक करके लेते हैं घर से टैम कम होता ना हमारे पास इतर ही, तो इधर आप पैक करके लेते हैं, खडी चावल, अगर आपका पैकिंग का ओडर है, तो आप यहाँ पे आके सीधा स जाम करके स्टाराइजा है, जास एक जाम कासा है और जे काड़ हूँ? यह है काड़े है और पखोड़े भी रेते हैं? अच्छा, आपने बना के दाले पखोड़े है जी लोग वी तो अट़ने हैं आपकी यहे जी जादा दाल दीवान है आपकी कुछा पर आप बहुत बड एक दम पुराने श्राइश देखो अगर किसी को जुकाम खासी हो तो तरी से वो भी ठीक हो जाएगा देखो ये चटनी है जी बहुत ज्यादा फेमस है उसमें धनिया पुदीना के इलावा 12 और चीज़े हैं पहले तो हम गाड़ी गुडी रखी एक राकटो कुछी नहीं सब्सेِ न değ ऑने वह बहुत जादा साथ में लग जाग रागच्छा ये बहुत जादा मिठीपम जुँ जुक्री एक प्लेट चावल सबसे न्दर पासमत लेज़ए जी यह आगे जी हरी चटनी, यह आगे मूदी चूले पे बने हुए राज्मा आगो वारी यह गतो फूलकी शुक् tehdडे यह पक्लेट में hide और ऑब वो चीज लग है जिस का मुझे सबसे जादा इनतिसार था यह है जी एकदम बढ़िया ताजा गर्मा गरम साग, सर्सो का साग वववववववववववववववववववववववववव दिरोमा इस मैजिकल यार मैं साग अभी इस सीजिन में अभी साग खा ही नहीं पाया हूँ मैं आ ना कंग वेट निए दिस वन रिष्ट निया वेगा जी प्लेट कर अंदर सलाग में है मूलि जो एक बढ़िया कॉम्बिने के साथ और या गरी चटनी सफदर कि एक ने चार रोट कि अदे ओं है और ये कितने प्लेट सेट जी ये साथ की ए साथ की प्लेट इसका प्राइस है 60 रूपीज एंड जो सर्सो का साग है एक दम फ्रेश एक दम बढ़िया और साग इस इंकम्प्लीट विदाउट बटर तो सर्दार जी ने मक्षन का भी इंतिजाम करके रखा है जी अगर आपको कुछ मीठा खाना हो तो शकर है क्या बात है वो भी और यह जी आज का हमारा स्वाद वट अंदरा सबसे पहले तो जिसके लिए हम यहां पर आए हैं जैसे फ्लाइट में बादल बहुत जरूरी है ना वैसे साग में मक्षन बहुत जरूरी है तो मैं एक हाथ से कर करने जा रहा हूं आपको मेरे एक्सप्रेशन जी आएंगे एक बड़ और वैसे बहाना गा बहुत ही बढ़िया रोटी बहुत ही बढ़िया साग है यह मेरी पहली बाइट है पहले तो वह एक्सप्रेशन नहीं आना था ना इस लिए such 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 a beautiful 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 बाइट आज इसा फील हो रहा है जैसे मैं किस्मत वाला हूं मज़ा आगे है मेरा मन कर रहा है एसी साथ आठ पर तोड़ी है लूप जननता है जिन्दगी का मज़ा आगें वहाँ स्वाद है यह श्याशा मैं कर रहे हिसागी नंबर साख के हैं मज़ा आगें गाजमतावल को दो लकारी आटली में अकेले बैठे हैं साग ने वैसे होश उड़ा दे हैं हरी जड़ी में और अटाथने ...and here's a bite तो सल्ली, बोहुत मस्ता है यार, हैरी जी ने पकॉडा मिस्कर दिया था, पर हम पकॉडा नहीं मिस्करेंगे, जो जो हमने मिस्किया उसको आप कवर करते हुए आएंगे, बिलकुल, खटास, एकदम परफिक, कड़ी खा कैसे, बढ़े भी नहीं हो रहा, ऐसे होता है, वैसे भी नहीं हो रहा और सिंपल भी नहीं है, ज़िए घर मुम्मा को बोलते हैं कि मम्मा बढ़ी आशी घडी चावल बनागो, यह वैसे घडी चावल, यह हैं जी, राजमा चावल, भाई साब, इनका जो मैजिक पार्ट है वह है जी बहुत सिंपल, बढ़ वेरी फ्लिवरफूल, भाई रही चटनी, तो यह उसमें फ्रेशनेस ऑ खीरा एं मिल्ट, अब नेक्स टैंग घर पर हरी चटनी बनेगी ना, मैं भी खीरा आड करने वाली एक्स्पेरिमेंट सारे मेर पे रहे हैं, भाई साम मैं तो वापस आ गया, एको राजमा भी अच्छे है, कड़ी भी अच्छी है, बट जो जादू है, जो बहुत अच्छा है, वो है जी साग, अगर आप सर्दार जी के बास आते हो ना, तो मेरी रेक्मेंडेशन ही है, यहां पर आओ, आप साग खाओ, एक कटोरी खाओ, दो कटोरी खाओ, जितना आपका मन करें उतना साग खाओ, कभी अगर आपका मन करें कुछ और खाने का तो कड़ी चावल काओ, अगर रैंकिंग होना तो साग है, एक दम चर्म सीमा, उच उच कोटी का साग है, उससे 0.2 नंबर कम है जी कडी चावल और उससे 0.2 कम नंबर है जी राजमा चावल, यहां पर आओ, साग खाओ, मजे लो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमें मिलो नेक्स वीडियो म जोदा हजदा दे वजदा रहे साथ पंजाब, नाले साथ दे हिंदुस्तान, जैहिन!